कहते हैं, इंसान को किसी भी चीज की कदर तब होती है, जो वो चीज हाथ से निकल जाती है और इंसान को इंसान की कदर भी तब होती है, जो वो इंसान दुनिया छोड़ के चला जाता है दोस्तो कब किसका समय आ जाता है हमें पता ही नहीं चलता और हम तो इंतजार में लगे रहते हैं कब किसी से मुलाकात करते हैं और पता ही नहीं चलता कि वो तो आखरी मुलाकात है अरे किसी से फोन पर बात कर रहे थे और आपे बता ही नहीं होता ये तो आखरी फोन-कॉल था तो जिंदगी में जो भी कहना है, करना है आज ही करो, इन्तिजार मत करो हमारे दिल में बहुत कुछ रह जाता है और वो इंसान दुनिया छोड़ के चला जाता है और फिर धेर सारा अफसोस और उसकी तस्वीर के सामने हम रोते हैं ओशो रजनीश ने इसी बात पे बहुत सुन्दर पंक्तिया कही है जब मेरी मृत्य होगी तुम मुझे मिलने आओगे मेरे रिष्टिदारों को मिलने आओगे और मुझे उसका पता ही नहीं चलेगा तो आज ही आजाओ ना जब मेरी मृत्य होगी तुम मेरी सारे गुनाह माफ कर दोगे और मुझे पता भी नहीं चलेगा तो आज ही कर दो ना जब मेरी मृत्यू होगी, तुम दुनिया भर में मेरी अच्छी अच्छी बाते करोगे, और मुझे पता ही नहीं चलेगा, तो आज ही कहदो ना, और जब मेरी मृत्यू होगी, तुम्हें लगेगा कि काश इस इंसान के साथ थोड़ा और वक्त बिताया होता, तो कितना अच् तो इंतजार मत करो, इंतजार करने में कभी-कभी बहुत देरी हो जाती है, तो जो भी करना है, आज ही करो, एक दूसरे से दिल खोल के मिल लो, बाते कह दो, माफ करना है, माफ कर दो, माफी मांगनी है, माफी मांग लो, उसकी अच्छाईयां उसको बता दो, तो कि किसी का समय कब लिखा हुआ है हमें पता ही नहीं है and of course जिन्दगी इतनी भी लंगी नहीं चितना हम सोचते हैं तो बहुत समय गवाया इंतजार में अब action लेना शुरू कर दो and कहते हैं न मन अटका रहा हो सारी उल्जनों में और जिन्दगी हमें जी के इता हुआ है